दो लोग एक दूसरे से मिले जो एक दूसरे से completely opposite थे पर उनमे instant attraction था आद आगे बढ़ी और उन दोनों के गोल completely अलग थे वो एक दूसरे से बहुत ज़ादा हर्ट होगे क्या है दोनों आगे बढ़कर एक दूसरे से प्यार कर पाएंगे कि हम आज के हमारी movie without saying goodbye ये 2022 की एक romantic movie में देखने वाले एक बहुत ही अच्छे से message के साथ आती है इसके इंडिंग भी बहुत beautiful है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको ये वीडियो चलगता है तो ब्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे और बिना घिसदेरी के explanation स्टार्ट करते है मू बहुत ही discipline था और हमेशा काम करता रहता था जिस company में काम करता है उसके फादर की बहुत ही बड़ी company है उसके फादर उसे एक बहुत ही बड़ा independent project दे रहे थे उसके अब तुम्हें करना पड़ेगा जहाँ पर उसे hotel बनवाना था वहाँ पर जाकर उसने सारी लैंड देख इस city उसे बहुत अच्छी लगती है उसने फादर से कहा कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा hotel बनेगा अपने आगे आने वाले success के लिए पार्टी रखते है एक दो साल जाकर अब उसी टाउन में उसे रहने पढ़ने वाला था वो घर पर पहुचा और नेबर में एक पार्टी चल रही थी तो वहाँ पर आ जाता है वहाँ इक बहुत यी ब्यूटिफल से लटकी थी इसका नाम था अरियाना इसकी सिंगिंग उसे बहुत अच्छी लगती है इक लेड़ी उसे पास आती है और पूछ थी कि क्या तुम मेरी टिंडर डेट हो सालवर दोर इसके लिए मना करता है उसने उस लेड़ी जिसका नाम था उपरी उससे पूचा क्या तुम उस लड़की को जानती हो वो कहती कि वो मेरी डॉटर की तरह है सब लड़किया जब डांस करे थी तो अपने पीचे एक आगज लगा हुआ था अगर कैंडर लेकर किसी आदमी को उसने आग लगाने थी का मतलब है उलड की उस आत्मी में इंट्रस्टेड है वो परी ऽालो डॉर से कही थी कि तुम्हें जाकर ट्राइ करना चाहिए सालो डॉर ने ट्राइ कια और अर्याना उसे आग लगाने दे यह डांस के बास सालो डॉर के पास कया वो पैंट अरेच करे थी तो गलती से सा करने के लिए हम डांस करते हैं बातों में अरियाना को बता चला इस बढुत सीक्ना बहुत है फूँचा कि तुम्हारी शिफ्ट कभ खतम होती है अुटिया ने चलिसे कहता है कि में लिए ट्रिंक offer करना चाहता था अरियाना कहती कि मुझे handsome लड़के उतने अच्छे नहीं लगते सालोडोर मजाग करता है कि मुझे भी नहीं लगते अरियाना ने कहा कि तुम्हारे welcome के लिए हम drink करी सकते है उसे बुछता है कि क्या तुम्हारा कोई boyfriend है अरियाना कहती कि मैं single हूँ और कोई भी commitment नहीं चाहती सालोडोर कहता है कि मेरा भी कुछ ऐसा ही है पर commitment जब करनी पड़े तब मैं कर सकता हूँ इन दोनों ने बहुत सारी बाते की सालोडोर अरियाना के करीब आगया उसे कहती कि मैं first date पर kiss नहीं करती सालोडोर कहता है कि technically हम date पर नहीं गए इसके पाद एक दूसरे को kiss कर ले थे और वही पर intimate हो गए नेक्स जब सालोडोर जब आरियाना से मिला तो उसे कहता है कि कल रात बहुत ही amazing थी अपरी को इन दोनों की chemistry बहुत अच्छी लगती है अरियाना जो भी काम करे थी तो सालोडोर उसके पीचे-पीचे जा रहा था उसे मैं पुछती कि तुम यहाँ पर कब तक रुकने वाले हो सालोडोर कहता है कि यहाँ अपर में होटेल बनने के लिजा आएओ अपना सारा काम उसे दिखाता है पर अरियाना इंप्रेस नहीं थी उसे नेजर के अगेंस जाकर बड़ी बेड़ी बिल्डिंग्स बनवाना अच्छा नहीं लगता था सालोडर का प्लान था कि उनके होस्टेल को बाई करेगा और वही पर होटेल बनवाएगा इस बात से वह बहुत जादा गुस्सा होगे उसे कही थी कि तुम सब कुछ डिस्ट्रॉय करने के लिए आयो हमें होस्टेल कभी भी सेल नहीं करेंगे उसे जाद जाते कहे कर गए कि कल राज जो भी हुआ वह सिर्व एक रात की बात थी अब हम दोनों के वीच में कुछ भी नहीं रहेगा जो भी सालोडोर करने वाला था इसके वारे में अरियाना ने अपरी से बात कि अपरी उसे समझाने की कोशिश कर दे कि हर वक्ट डेवलोप्मेंट उतनी जादा बूरी नहीं होती शाहिद लोगों को इसकी ज़रुवत भी पड़ेगी अरियाना ने कहा कि यह घर मेरे लिए बहुत इंपोर्टन्ट है उसकी पैरेंट्स की निशान ही है अपरी उसकी बातों कि उतना ज़्यादा सीरियसली लेती नहीं होस्टेल में एक वाटर हीटर की ज़रुवत थी तो सालोडोर ने अपरी को एक इफ्ट किया इस जगा के पूरे ब्लूप्रिंट को डिसकस कर रहे थे यह आरियाना देखती है और इस बात से हो गुस्सा हो गई थी वो अपरी को कहती कि तुमें से सेल कैसे कर सकती हो अपरी को लग रहा था कि आरियाना और सालोडोर की बीच में फाइट हुए इसी वज़े से हो गुस्सा है दो-तीन दिनों तक आरियाना अपने रूम से बाहर ही नहीं निकली Salador उसे कहता है कि तुम दिन में कैसे सो सकती हो Aryana कहती कि मैं हमेशा रोबोट की तरह काम नहीं करती रहती एक दिन खुदाई करती सालो डूर को Aryana का बचपन का एक बॉक्स मेला जो से देने के लिए चला जाता है Aryana देखकर बहुत इमोशनल हो गई थी बचपन में उसने इसे गाड़ा हुआ था वो अब भी कंस्ट्रक्शन की वज़े से उस पर बहुत गुस्सा थी इस बॉक्स में उसके पैरेंट्स की फोटो है यह देखकर वो इमोशनल हो जाती है नेक्स डे सालो डूर अर्याना के पास आया बहुत भी खराब थी क्योंकि वह बहुत ज्यादा ड्रंक थे कोई नाने की वज़े से टूर गैंसल होने वाला था पर सालो डूर कहता है कि सब के लिए मैं पे कर सकता हो पर उसे जाना था आर्याना उसका मज़ा कुड़ा थी है कि बापा के बैसों से तुम कुछ भी कर सकते हो इसके बाद इनका टूर स्टार्ट हुआ लोकल प्लेसेस पर जाकर हो शॉपिंग करते है एक लेड़ी एक चीज दिखा करोने गए थी कि इससे निगेटिव एनेजी धूर होती है सालोडर कहता है कि आर्याना को ये दे दो दोनों में फिर से अच्छी से बाते होने लग गई थी सालोडर पुछता है कि मैं होटेल बनवाने वाला हूँ पर इससे तुमें इतना ज़्यादा प्रॉलम क्यों हो रहा है इससे टूरिजम बढ़ेगा और बहुत सारा प्रॉफिट होगा आर्याना कहती कि इस प्लेस की ब्यूटी इसके कल्चर में है अलग-अलग प्लेसेस में नहीं वो इस तरीके से उस कल्चर के अगेंस नहीं जा सकती थी वो इस वर बहुत गुस्सा हो गई थी तो सालोडर कहता है कि तुम मुझसे डिसगरी हो सकती हो पर इस तरीके से मुझसे बात करने की कोई जरुवत नहीं है सालोडोर ने एक जज देखा और वहाँ पर वो जाना जाता था पर अर्याना कहती कि मैं उस पर बिलिव नहीं करती हेवन से उसकी मदर उसका खैल रख रही है इसी जीज़ पर वो बिलिव करती थी इसके बाद या अलग अलग जगा पर हाइकिंग के लिए के सालोडोर ने अर्याना के नेक पर एक टैटू देखा जिसको पिक्चर लेता है वो गयता है कि इसका मीनिंग क्या है अर्याना कहती कि एक स्पेशल टैटू आर्टिस ने बनवाए हुआ था तुम्हें उसे स्टोरी सुनाने पड़ती है और अगर इस स्टोरी सुनकर उसे अच्छा लगे तब यो टैटू तुमारे लिए बनवाती है सालोडोर इसमें इंटरस्टेड हो गया पर अर्याना इसका मीनिंग उसे नहीं बताती है वो स्टोरी भी बताने से मना करती है इसके बाद इंस्टाग्राम के लिए फोटो लेते है रात में इनोंने कैम्प और फायर बनवाई तारों के नीचे सोय हुए थे अर्याना कहती कि तुमारा सेवन स्टार होटेल कभी भी फिलिंग नहीं देगा हाइकिंग करते करते हैं बहुत दूर आ गए थे सालोडोर कहता है कि हमारा टूर तो बहुत ही छोटा था अर्याना कहती कि ज़्यादा में इन सब चीजों पर भीलिव नहीं करती इस मुवमेंट मुझे ब्यूटी है इसी को एंजोई करना चाती थी सालोडोर कहता है कि बचपन में मुझे भी म्यूजिक बहुत अच्छा लगता था म्यूजिक में पैटर्स होते थे और यही पैटर्स उसे मैथमेटिक्स में अच्छे लगने लग गए और बाद में ओ आर्किटिक्चर में चला किया आर्याना उसे कहती है कि बिजनेस की वज़े से तुम्हें गलत रास्ते पर चलने लग गयो पास में बैट कर वो मेडिरेट करने लग गई सालोड और कभी भी इस तरीके से शान नहीं बैट सकता था उसे मसाज देती है और रिलाक्स रहने के लिए कहती है थोड़ी देर में वो सो गया था और बाद में उसे जब नीन आती है तो वो बिलिव नहीं कर बाता कि दिन की बीच में वो सो गया था आर्याना ने कहा कि इस तरीके से न्यू चीज़ें डिसकोवर करना ये बहुत इंपोर्टन होता है सालोडोर हमेशा अपने काम को लेकर वरीज करता रहता है पर आर्याना कहती है मैं अपने डे टू डे मूवमेंट के लिए जीती हूँ उसे किसी भी जीज़ के लिए वरी करने की ज़रूद नहीं पड़ती बाते करते करते हाइस्ट पीक तक आके वो इस मूवमेंट को कैप्चर करते है वहाँ पर एक कोरियन कपल भी था जोने फोटो लेने के लिए हेल्प करता है उन्हें लगता है कि आर्याना और सालोडोर मैरीड है Salador भी Korean में उनसे बात करा था और उनने भी उनके marriage के लिए congratulate करता है Ariana कुछ भी समझ नहीं पाई थी तो Salador ने उसे सब कुछ बता दिया Ariana कहती कि मैं प्यार और शादी इन सब चीजों पर बिलिव नहीं करती अगर तुम किसे से प्यार करती हो तो हर्ड भी उतने जाद ही हो जाती हो हाइकिंग करते करते Salador के phone पर range आके उसे अपने father से और company से बहुत सारे mail आये हुए थे Ariana कहती कि यहाँ तुमें phone पर distract होने की कोई भी जरूरत नहीं है उसे phone चीनने की कुशिश करती है पर Salador का phone तूट कया वो इसके लिए उसे बहुत sorry कहती है पर Salador इससे बहुत upset हो गया था Ariana कहती कि इससे तुम अपनी addiction से पच सकोगे Salador कहती है कि 5 दिनों से मैंने यूज नहीं किया था मुझे कोई भी addiction नहीं है सिर्व अपनी company को लेकर वो जरा वरीड था गयता है कि हर कोई दुमारे जैसा नहीं जी सकता थोड़ी देर में Ariana से कहती है कि अगर तुम गुस्सा ना हो तो एक जगा पर हम जा सकते है ये एक mountain पर बहुत ही beautiful सा swing pool था Salador ने Ariana के body पर एक scar देखा वो गहता है कि मुझे scar जो represent करते हो बहुत ही अच्छा लगता है कि एक बार तुम्हें घावा है उसके बाद वो repair भी होता है वो दोनों swing करने लग है Salador उसे पुछता है तुम हमेशा अलग-अलग जगा पर जाती रहती हो तो क्या तुम्हें डर नहीं लगता अरियाना कहती कि exploration में तो बहुत मज़ा है वो कभी भी उसे कहा जाना है कि वो decide नहीं करती है अलग-अलग जगा पर जाती रहती है Salador उसके करीब आ गया तो अरियाना कहती कि हम दोनों ने decide किया था कि हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है Salador कहता है कि हम दोनों एक दूसरे से दूर नहीं रह सकते है उन्हें बता था कि उन दोनों को relationship नहीं चाहिए पर इस moment को enjoy करना चाते थे तो इस दोनों intimate हो जाते है इसके बाद अपनी टूर में उन्हें जहाँ जाना था एक highest mountain पर वहाँ पर वो पहुच गए यह बहुत ही beautiful था वो यहाँ पर उसे किस करती है और Salador ने कहा कि क्या तुम मेरे प्यार में पढ़ रही हो मैंने तुमसे कहा था कि मुझे complicated relationship नहीं चाहिए यह उस सब मजा करते करते कह रहा था यह beautiful से टूर खतम हो जाने के बाद यह फिर से घराने के लिए ready हो गए घराते वक बहुत बारिश हो रही थी बस भी बहुत ही fast चल रही थी बस के उपर पत्थर बढ़ने के वज़े से कास तूट जाता है इस वज़े से आरियाना बहुत disturb हो गई थी वही के वही नीची उतर जाती है वैसे अपसेट होकर वो घर पर आई उपरी उससे बुछती कि क्या तुम दोलों में फिर से जगड़ा हुआ सालोड और बस के साथ जो भी हुआ था यह उससे बता देता है उससे बुछता है कि आरियाना के साथ हुआ क्या था अपरी ने कहा कि जब वो 13 साल की थी तब उसके पैरेंस की कार अक्सिडेंट में डेथ हो गई थी इस अक्सिडेंट में सिर्व आरियाना बची थी और इसी वज़े से अक्सिडेंट से बहुत डर लगता है अगली दीन से फिर से साल जोर का काम स्टार्ट हो गया कॉल ना उठाने के लिए उसके फादर से बहुत बहुत बोलते है उन्होंने कहा कि यहाँ बर हमें एक बहुती बड़ी बिल्डिंग मनानी है इसके लिए परमिशन नहीं मिल रही थी इसलिए सालो डॉर को यहाँ के ऑफिशियल से उसने मिलने के लिए का वाफिशियल उसे करता है कि तुम्हें जो चाहिए हम वो सब कर सकते हैं पर बात यही है कि तुम मुझे कितने पैसे दोगे इस तरीके से बिजनेस करना सालो डॉर को अच्छा नहीं लगता था थोड़ी देर बाद अरियाना को जब अच्छा लगने लग गया, तो सालोड और उसके पास आता है, वो गाम करकर ज़रा ठक गया था, तो नैचरली उसका मसाज हो करने लग जाती है, उबरीकुन दुनों की केमेस्टी बहुत अच्छी लगती है, अरियाना ने कहा कि आज शा साथ वो घुल मिल जाता है, फूट टेस्ट करता है, डांस करता है, हारियाना उसका मज़ा करती है, तुम्हारा डांस बहुत ही ब्यूटिफुल है, एक दूसरे का साथ इन्हें बहुत ही अच्छा लग रहा था, रात में सालोड और को उसके फादर मैसेज करते है, कहते है क अब तक लैंड की डील तुमने कम्प्लीट नहीं किया, कल तक अगर तुमने इसे कम्प्लीट नहीं किया, तो हमेशा के लिए इस प्रोजेक्ट को गुडबाय कहे देना, सालोड और अपरी की पास आया, पर हो समझ गई थी क्यों क्या कहने वाला है, अपरी कहे थी कि यह ज सालोड और उसके पास आकर प्यानों बजाने लग जाता है, यह दोने बहुती ब्यूटिफुल सा म्यूजिक प्ले करते हैं, सिंग करते हैं, एक दिन आरियाना ने अपरी की सब चीजों में सालोड और को ओफर देखा, यह देखकर वो बहुत जादा गुस्सा होगे, अपर पर अरियाना इस बात को नहीं मानती, उसे जाते हो सालोड और देख लेता है, और रोकने की कुशिश करता है, पर वो बहुत गुस्से में थी, इसे मुमेंट पर सालोड और के फादर यहाँ पर आके, वो उसे कहते हैं, जो काम तुम कपलीट नहीं कर पाए, इसे तरीके से बिहेव नहीं करते हैं, तो सालोड और कहता है कि आप लोगों के साथ इस तरीके से बिहेव नहीं कर सकते हैं, वो उसे में यहाँ से जाने लागया, उसके बातर कहते हैं, कि हम यहाँ पर बिजनेस करने वाले हैं, यहाँ पर करोड़ों की डील होने वाली है, सालो करती कि उसे जहां भी अच्छा लगे वहां पर जाती है उसे कुछ भी पता नहीं था सालोड और उसे बहुत रिक्वेस्ट करता है अबरी ने कहा कि हमेशा उसे पूनो जाना था उसके पास जादब ऐसे नहीं है तो फ्लाइट से हो कही पर भी जा नहीं सकती तो ट्रेन से ही क निकल पड़ता है अरियाना की ट्रेन निकल चुकी थी उसके बात की ट्रेन में वह गया बहुत लंबे सफर के बाद वो पुनों तक पहुच गया हर जगा पर उसे धुड़ने की कोशिश करता है पर उससे कही पर भी नहीं मिलती यह प्लेज रिलेटूली बहुत बढ़ा थ उसी के पास आगया और अर्याना उन्हें से जिस तरीके से कहा था उस तरीके से घृ지 करता कुछ व्लॉकर्स، वाह पर विड़ो बना रहेए ते तोंसे उसके बारे में पुछना पूछता है उन्हें पता नहीं था पर गहते कि अगर तुम हमारे साथ आना चाहते हो तो सकत देती है वही फोन है जो उससे तूट गया था तूरं सालोड और को उसकी लोकेशन पता चल गई वह जल्दी से वहाँ पर बागा और व्लॉगर से लिफ्ट लेता है उन्हें अपनी सारी स्टोरी उसने बता दी थी वह गहते है कि आरियाना ने तुम्हें कर दिया कि वहाँ प अब नहीं बनने वाला है उसे अब सी के पास ही रहना था अरियाना और उसे सी बहुत पसंद था तो गहता है कि मुझे यही पर रहना है उसने कहा कि हम दोनों को मिलकर यहाँ पर घर बनाना चाहिए वह भी उसे काइट सर्फिंग के लिए लेकर जाना चाहता था आरियाना ग्या-क्यूण से पुछती है कि क्या तुम शियर हो केम दोनों एक दुसरे को हेंड़ कर पार तो बहुत मुझे ले पर फिर भी एक दूसरे के लिए बहुत पर्फिक्ट है जैसा हम एक दूसरे के लिए बनेंग के लो क identific सब्सक्राइब करते हैं अगर आपको एक सब्सक्राइब कर दिए और अपने आपका खैल रखिए